विश्व का बाजार ऊँचा होने से भारतीय रुई की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। दरअसल चालू महीने के दौरान भारत से रुई का निर्यात सुधरकर गत दो वर्ष के ऊँचे स्तर पर पहुँच जाने की उम्मीद है। जानकारों के अनुसार वैश्विक बाजार में हाल ही के दिनों में मई में रुई का भाव तेज हुआ है, जिससे विदेशी आयातकों के लिए भारतीय लगातार आकर्षक होता जा रहा है। एशियाई देशों में भारतीय रुई की मांग बढ़ने लगी है। जो देश पहले ब्राजील और अमेरिका से रुई मांग रहे थे, अब वो भारत से आयात कर रहे हैं। न्यूयॉर्क कॉटन एक्सचेंज में बेंचमार्क रुई के वायदा मूल्य में हालिया तेजी आने से पूर्व भारत को रुई का निर्यात करने में भारी कठिनाई हो रही थी और अनेक चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा था। वहीं भारत कपास का दूसरा सबसे प्रमुख उत्पादक देश है। देखा जाए तो बेंचमार्क भाव में तेजी आने के साथ ही भारतीय निर्यातकों की सक्रियता भी बढ़ गई है, क्योंकि उसे आयातक देशों से अच्छे ऑर्डर मिलने लगे हैं। वहीं व्यापार जानकारों के अनुसार चालू महीने यानी फरवरी के दौरान भारतीय व्यापारियों द्वारा करीब चार लाख गांठ यानी अड़सठ हजार टन रुई का निर्यात अनुबंध किया जा चुका है, जो फरवरी 2022 के बाद का सबसे ऊँचा स्तर है। वहीं तीन एशियाई देशों चीन, बांग्लादेश और वियतनाम द्वारा मुख्य रूप से रुई की खरीद की जा रही है। वर्तमान में भारतीय रुई वैश्विक बाजार में अत्यंत प्रतिस्पर्धी मूल्य पर उपलब्ध है। एशियाई देशों को इसका आयात काफी सस्ता बैठ रहा है, इसीलिए वो इसकी खरीद में भारी दिलचस्पी दिखा रहे हैं। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष का कहना है कि 2023-24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन अक्टूबर से सितंबर के दौरान भारत से रुई का कुल निर्यात बढ़कर 20 लाख गांठ तक पहुँच सकता है, यानी 20 लाख गांठ निर्यात बढ़ सकता है। पहले 14 लाख गांठ के निर्यात का अनुमान लगाया जा रहा था। वहीं कुछ व्यापारियों का मानना है कि रुई का वास्तविक निर्यात इस बार 25 लाख गांठ तक पहुँच सकता है। भारतीय रुई का दाम फिलहाल अमेरिकी रुई की तुलना में 6 से 7 सेंट प्रति पौंड नीचे चल रहा है। यदि वैश्विक बेंचमार्क की तुलना में भारतीय रुई का प्रतिस्पर्धी मूल्य बरकरार रहा तो मार्च में भी देश से 3 लाख गांठ तक रुई का निर्यात हो सकता है। चीन के आयातक आक्रामक ढंग से भारतीय रुई की खरीद कर रहे हैं। ऐसे में उम्मीद है कि आने वाले दिनों में रुई की कीमतों में तेजी बन सकती है। Bureau report, market times TV.